अमर पर बंधे अंकोछे से पोचने लगा फिर शमोन पत्रस के पास आया क्या तुम मेरे पाउं धोएगा प्रभू? जो मैं अभी करता हूँ तू से अभी नहीं जानता परंदू इसके बाद चानेगा तू मेरे पाउं कभी न धोने पाएगा यदि मैं तेरे पाउं नहीं धोता तो तू मेरा चेला नहीं ठहरेगा प्रभू तो मेरे पाउं ही नहीं वरन हाथ और सिर्भी धो दे जो नहा चुका है उसे पाउं के सिवाएग और कुछ धोने की आवशक्ता नहीं वो बिलकुल शुद्ध है और तुम शुद्ध हो सिवाएग के यीशु पहले से उसके पकड़वाने वाले को जानता था इसलिए उसने कहा सब को छोड़ कर एक नहीं जब यीशु उनके पाउं धो चुका और अपने कपड़े पहन कर फिर बैठ गया क्या तुम समझे मैंने तुम्हारे साथ क्या किया तुम मुझे गुरु और प्रभु कहते हो क्योंकि मैं वही हूँ यदि मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पाउंध होए तो तुम्हे भी एक दूसरे के पाउंध होना चाहिए क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया वैसा तुम भी करो मैं तुमसे सत सच कहता हूँ दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं और संदेश लाने वाला अपने भेजने वाले से बड़ा नहीं अब जो ये सत्य तुम जान गए और अगर इन पर चलोगी तो कितने धन्य होंगे मैं तुमसे सब की बात नहीं करता मेरे चुने होंगो मैं जानता हूँ परंदु पवित्र शास्त्र पूरा हो जो कहता है जो मेरी रोटी खाता है उसने मुझे पर लात उठाई मैं इसके होने से पहले तुम्हें चाता हूँ कि जब वो हो तो तुम विश्वास करो कि मैं वही हूँ मैं तुमसे सच सच कहता हूँ जो मेरे भेजे हुए को ग्रहेंड करता है वो मुझे भी करता है और मुझे ग्रहेंड करने वाला मेरे भेजने वाले को ग्रहेंड करता है ये बातें कहकर यीशु आत्मा में व्याकुल हुआ और सब के सामने गवाही दी मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा चेली संदेह से कि वो किसके विशय में कहता है एक दूसरे की ओर देखने लगे उन में से एक चेला जिससे यीशु प्रेम रखता था यीशु के पास बैठा था शमोन पत्रस ने उसकी ओर इशारा किया उससे पूझ वो किसकी बात करता है तो वो चेला यीशु के निकट और सरका वो कौन है प्रभू जिसे मैं रोटी टुबा कर ये टुकडा दूंगा वही होगा और उसने टुकडा डुबो कर शमोन इस करियोती के पुत्र यहुदा को दिया यहुदा ने जैसे ही रोटी का टुकडा लिया उसमें शैतान समा गया जो तुझे करना है जल्दी कर बैठने वालों में से किसी ने न जाना कि येशु ने ये बात उससे किस लिए कही क्यूंकि यहुदा के पास पैसों की ठैली रहती थी तो कुछ चेलों ने सोचा येशु ने उसे पर्व के लिए मोल लेने को भेजा है या कंगालों को कुछ दे दे यहुदा ने रोटी का टुकडा लिया और तुरंत बाहर चला गया रातरी का समय था जब वो बाहर चला गया तो येशु ने कहा अब मनुश्य के पुत्र की महिमा हुई है और परमेश्वर की महिमा उसमें हुई है यदि उसमें परमेश्वर की महिमा हुई है तो परमेश्वर भी अपने में उसकी महिमा करेगा और तुरंत करेगा हे बालको मैं और थोड़ी देर तुम्हारे पास हो फिर तुम मुझे धूंडोगे और जैसा मैंने यहुदी सरदारों से कहा जहां मैं जाता हूँ वहां तुम नहीं आ सकते मैं तुम्हें एक नई आग्या देता हूँ एक दूसरे से प्रेम रखो जैसा मैंने तुमसे रखा है वैसा तुम्हें भी एक दूसरे से प्रेम रखना है यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो तु कहां जा रहा है प्रभू? जहां मैं जाता हूँ अभी तु मेरे पीछे नहीं आ सकता, परंतु इसके बाद मेरे पीछे तु आएगा ये प्रभू, अभी मैं तेरे पीछे क्यों नहीं आ सकता, मैं तेरे लिए अपना प्राण दे दूँगा क्या तु मेरे लिए अपना प्राण देगा? मैं तुझसे सच-सच कहता हूँ मुर्गा बांग देने से पहले तु तीन बार मेरा इंकार करेगा तुम्हारा मन व्याकुल ना हो परमेश्वर पर विश्वास रखो और मुझ पर भी मेरे पिता के घर में रहने के बहुत से स्थान है मैं तुम्हारे लिए जगे तैयार करने जा रहा हूँ यदि ना होते तो तुमसे ये न कहता और जाकर जब तुम्हारे लिए जगे तैयार करूँगा तो फिर आकर तुम्हें अपने यहां ले जाऊँगा ताकि जहां मैं रहूँगा तुम भी वहां रहोगे जहां मैं जा रहा हूँ, वहां जाने का मार्ग तुम जानते हो हे प्रभू, हम नहीं जानते कि तु कहां जा रहा है तो हम वहां पहुँचने का मार्ग कैसे जाने मार्ग और सत्य और जीवन मैं ही हूँ बिना मेरे द्वारा पिता तक कोई नहीं पहुच सकता यदि तुमने मुझे जाना होता तो मेरे पिता को भी जानते और अब उसे जानते हो और उसे देखा भी है ए प्रभू पिता को हमें दिखा दे ये हमारे लिए बहुत है मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूं और क्या तु मुझे नहीं जानता जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है तो क्यों कहता है कि पिता को हमें दिखा क्या तु विश्वास नहीं करता फिलिपुस के मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है ये बात ही जो मैं तुझ से कहता हूँ वो मेरी और से नहीं है पिता जो मुझ में है अपना काम करता है मेरा विश्वास करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है नहीं तो कामों के कारण विश्वास करो मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो मुझ पर विश्वास रखता है ये काम वो भी करेगा वरन इससे भी बड़े-बड़े काम करेगा क्योंकि मैं पिता के पास जाता हूँ जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे वही मैं करूँगा कि पुत्र के द्वारा पिता की महिमा हो यदि तुम मुझसे मेरे नाम से कुछ मांगोगे तो मैं उसे करूँगा यदि मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्याओं को मानोगे मैं पिता से बिंदी करूँगा और वो तुम्हें एक और सहायक देगा